नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel TecBazaar में, जिसमें हम बात करते हैं टेलीकॉम दुनिया से जुड़ी हुई सभी तरह की खबरें। सबसे पहले तो अगर आपने मेरे YouTube channel को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी दबा दें ताकि आपको हमारे वीडियोस के नोटिफिकेशन समय पर मिलते रहें। तो चलिए दोस्तों, ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए वीडियो को करते हैं स्टार्ट। तो दोस्तों, बीएसएनएल अपने एम्प्लॉयज़ के लिए लाया है एक बहुत ही अच्छी हेल्थ इंश्योरेंस पॉलिसी। तो अगर आप बीएसएनएल के एम्प्लॉय हैं तो इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखें, जिसमें हम बात करेंगे इस हेल्थ इंश्योरेंस पॉलिसी में मिलने वाले बेनिफिट्स के बारे में। तो ये हेल्थ इंश्योरेंस दिया जा रहा है the New India Assurance Company Limited की तरफ से बीएसएनएल को, और ये एक ग्रुप इंश्योरेंस है, यानी कि बीएसएनएल के लगभग 63,500 परमानेंट एम्प्लॉयज़ को ये फैसिलिटी मिलेगी। और ये एक कम्प्लीटली ऑप्शनल फैसिलिटी है, यानी कि अगर किसी को लगता है कि उसे ये हेल्थ इंश्योरेंस पॉलिसी लेनी चाहिए तो वो इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसका विंडो आज से ओपन हो चुका है आपके ESS portal में, वहाँ जाके आप इस पॉलिसी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन अप्लाई करने से पहले आप मेरी इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए। तो इसमें मिलेंगे आपको दो तरह की पॉलिसी। पहली पॉलिसी है 5 लाख की और दूसरी पॉलिसी है 10 लाख की। तो 5 लाख की जो पॉलिसी है वो बीएसएनएल के सभी परमानेंट एम्प्लॉयज़ के लिए एप्लीकेबल है, लेकिन जो 10 लाख की पॉलिसी है वो सिर्फ E5 या उससे ऊपर स्केल्स वाले एम्प्लॉयज़ के लिए ही वैलिड है, यानी कि वही सिर्फ उसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं 5 लाख के हेल्थ इंश्योरेंस में आपको क्या-क्या बेनिफिट्स मिल रहे हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, इस पॉलिसी का जो टाइम पीरियड है वो है 1 साल का। इसमें जो आपका अमाउंट रहता है पॉलिसी का वो है 5 लाख का, और ये पॉलिसी कवर करता है फैमिली में आपको, आपकी वाइफ या आपके हस्बैंड को, आपके चिल्ड्रन को और आपके पेरेंट्स को। तो इसमें मिलते हैं आपको 3 ऑप्शन। पहले ऑप्शन में आपके पेरेंट्स इंक्लूड नहीं हैं, आप होंगे, आपकी वाइफ या आपके हस्बैंड और आपके साथ आपके 3 बच्चे जिनकी एज 25 साल से कम होनी चाहिए। दूसरे ऑप्शन में आप अपने पेरेंट्स में से किसी एक या फादर या मदर को इंक्लूड कर सकते हैं, प्लस आप रहेंगे, आपकी हस्बैंड और या वाइफ और आप, आपके 3 बच्चे जिनकी एज 25 साल से कम हो। और ऑप्शन 3 में आप अपने पेरेंट्स यानी कि मदर एंड फादर दोनों को इंक्लूड कर सकते हैं। आप रहेंगे, आपकी वाइफ या हस्बैंड और आपके साथ आपके 3 बच्चे जिनकी एज 25 ईयर्स से कम होनी चाहिए। तो ये 3 ऑप्शन आपको इस पॉलिसी में मिलेंगे। तो चलिए देखते हैं अब इस पॉलिसी में क्या-क्या होता है कवर।
तो पहला है आपका स्टैंडर्ड हॉस्पिटलाइजेशन मिनिमम 24 आवर्स, यानी कि कम से कम 24 घंटे के लिए आपको हॉस्पिटल में हॉस्पिटलाइज होना पड़ेगा अगर आपको क्लेम करना है तो, और वो इसमें कवर होता है तीनों ही ऑप्शंस के लिए। अगला आता है आपका TPA services. TPA services होता है आपका थर्ड पार्टी एडमिनिस्ट्रेटर, जो आपके इंश्योरेंस क्लेम को प्रोसेस करता है, तो ये भी आपको इन तीनों ऑप्शन में मिलता है। अगला आता है आपका को पेमेंट। को पेमेंट क्या होता है? को पेमेंट में एक्चुअली सपोज आपको कोई इलनेस हो गया या आपको कोई बीमारी हो गई है, उसके ट्रीटमेंट में जो भी खर्चा आता है उसका कुछ परसेंटेज आपको अपनी पॉकेट से पे करना पड़ता है, और जितना बचा हुआ खर्चा होता है वो आपकी इंश्योरेंस कंपनी पेमेंट करती है। तो इस पॉलिसी में ऐसा कुछ नहीं है, यहाँ पे एग्जैक्टली मेंशन है no co payment except in the copay those mention here in after, मतलब कुछ इलनेस को छोड़ के बाकी सब में आपको कुछ भी अपनी जेब से पे करने की ज़रूरत नहीं है। अब वो कौन सी डिजीज़ हैं जिसमें आपको अपनी जेब से पे करना पड़ेगा वो हम नीचे देखेंगे। वो लिस्ट इलनेस की इन्होंने दी हुई है जिसमें आपको कुछ परसेंटेज अमाउंट अपनी पॉकेट से पे करना पड़ सकता है। इन्वेस्टिगेशन एंड इवेल्युएशन, तो इसमें आपके जितने भी डायग्नोस्टिक या जितने भी आपके टेस्ट वगैरह होते हैं वो सब भी इसके अंदर कवर होता है। तो pre existing disease covered from day one. So suppose आपको ये पॉलिसी लेने से पहले कोई डिजीज़ है, तो जब ये पॉलिसी स्टार्ट होगी आपकी, उसी दिन से आपका उस इलनेस का जो भी ट्रीटमेंट होगा वो सारा का सारा ट्रीटमेंट का खर्चा आपका इस पॉलिसी के अंडर कवर होगा। Okay, waiver on first, second and fourth year exclusion waived all, waived for all, तो ये तीनों के लिए ही एप्लीकेबल है यहाँ पे। तो अगला आता है दोस्तों नो एनी वेटिंग पीरियड, ये तीनों ही ऑप्शन में एप्लीकेबल है। अब नो एनी वेटिंग पीरियड का मतलब होता है, तो सपोज़ आपको अगर आँख से रिलेटेड कोई बीमारी है या कान से या गले से रिलेटेड कोई बीमारी है, तो मैक्सिमम इंश्योरेंस पॉलिसी में उसका वेटिंग पीरियड रहता है आपका एक साल का। मतलब अगर आपने 2021 सितंबर में सपोज़ आई से रिलेटेड कोई सर्जरी करवाई है और उसका क्लेम लिया है, तो अगला क्लेम आप 2022 सितंबर में ही कर सकते हैं। तो हर डिजीज़, हर इलनेस के लिए ये वेटिंग पीरियड डिफरेंट रहता है। आइज़ के लिए फॉर एग्जांपल आप ले लीजिए एक साल हो गया, गले के लिए ले लीजिए नौ महीने हो गया, या कान या मुंह से रिलेटेड आपका कोई इलनेस है तो उसके लिए तीन महीने हो गया। तो एक वेटिंग पीरियड के बाद ही सेम बीमारी या इलनेस का क्लेम लेने के लिए आपको एक टाइम तक वेट करना पड़ेगा। ओके, तो हर इलनेस का अलग-अलग एक वेटिंग टाइम होता है और हर पॉलिसी में ये टाइम डिफरेंट होता है, हर पॉलिसी में ये टाइम वेरी होता है। तो यहाँ पे इन्होंने वेटिंग पीरियड तो नहीं दिया है, लेकिन एप्लीकेबल ज़रूर बोला है तीनों ही केस में।
सो अब देखते हैं pre hospitalisation cover. So pre hospitalisation cover क्या होता है आपका इसमें? हॉस्पिटलाइजेशन होने से पहले आपका जो ट्रीटमेंट होता है, यानी कि सपोज़ आपका एक्सरे टेस्ट होता है, ब्लड टेस्ट होता है, यूरिन टेस्ट होता है या अल्ट्रासाउंड होता है, उसके बाद आपको मेडिकल फैसिलिटी दी जाती है, वो सब इसमें तीस दिन तक आपका कवर होगा, यानी कि उसका पूरा क्लेम आपको मिलेगा। तो अगला है आपका पोस्ट हॉस्पिटलाइजेशन कवर सिक्सटी डेज़ के लिए तीनों ही ऑप्शन में, मतलब सिक्सटी डेज़ तक अगर आप हॉस्पिटल में हॉस्पिटलाइज रहते हैं तो वहाँ पे आपका जितना भी ट्रीटमेंट हुआ होगा उस सब का क्लेम आपको मिलेगा सिक्सटी डेज़ तक का। Okay, new born baby cover day one, तो, तो जो भी नया बेबी आपका अगर वो इंश्योरेंस पॉलिसी का जो पीरियड है उसके अंदर जन्म होता है उसका, तो पहले दिन से ही वो आपका आपकी पॉलिसी के कवरेज में आएगा, कवर्ड फ्रॉम डे वन तीनों ही ऑप्शन में। Maternity benefit for first two children ये कवरेज में नहीं आता है तीनों ही ऑप्शन में। सो अगला है आपका pre and post natal expenses, ये इस पॉलिसी में कवर नहीं होता है तीनों ही ऑप्शन में। So pre and post natal expenses क्या होता है आपका, जैसे रेगुलर चेकअप हो गया, डॉक्टर का कंसल्टेशन फीस हो गया, मेडिसिन हो गया, उन सब का एक्सपेंसेस इसमें इंक्लूड नहीं होता है पॉलिसी के अंदर। Room rent capping, proportionate capping applicable. So room rent मिलेगा आपको two percent of the sum insured, that means two percent आपका पाँच लाख का हो गया दस हज़ार, तो दस हज़ार तक का आपको रूम रेंट यहाँ पे मिलेगा। आईसीयू इसमें तीनों में ही एप्लीकेबल है, तीनों ऑप्शन में। तो अगला है आपका disease wise capping not applicable, तो ये तीनों ही ऑप्शन में एप्लीकेबल नहीं है। डिजीज़ वाइज कैपिंग क्या होता है, जैसे कुछ हेल्थ इंश्योरेंस कंपनी कुछ इलनेस पे या कुछ डिजीज़ पे एक अमाउंट का कैप लगा देती है कि आप पचास हज़ार या एक लाख से ऊपर इस बीमारी पे खर्च नहीं कर सकते, हम उससे ज़्यादा हम इस पॉलिसी में कवर नहीं करेंगे, वो सिंपली मेंशन कर देते हैं उसमें। लेकिन इस पॉलिसी में ऐसा कुछ नहीं है, तो ये इसकी एक अच्छी चीज़ है कि यहाँ पे इसने किसी भी डिजीज़ पे किसी भी तरह का अमाउंट का कैपिंग नहीं लगाया है। तो अगला आता है आपका इंटरनल कॉग्निजियल डिजीज़, ये भी तीनों ही पॉलिसी में कवर होता है। इंटरनल कॉग्निजियल डिजीज़ क्या होता है आपका, जन्मजात रोग। सपोज किसको जन्म से ही दिमाग की कोई प्रॉब्लम है, वो मेंटली ठीक नहीं है, मेंटल इलनेस है उसको, तो क्या होगा कि वो खुद ही अपने आप को फिज़िकली डैमेज करना स्टार्ट कर दें, क्योंकि उसकी मेंटल हालत ठीक नहीं है। हो सकता है वो आ, अपने आप को किसी भी तरह से नुकसान पहुंचा सकता है। तो काफ़ी पॉलिसी में इसको एक्सक्लूड किया जाता है, इसको इंक्लूड नहीं करते, लेकिन इस पॉलिसी के अंदर इस चीज़ को भी इन्होंने कवर किया है, तो ये भी इस पॉलिसी की एक अच्छी अच्छी चीज़ है यहाँ पे। तो अगला आता है आपका कैटरेक्ट लिमिट, इसमें आपको थर्टी थाउजेंड मिलेगा पर आई, तीनों ही ऑप्शन में।
अगला है आपका AYUSH expenses incurred for Ayurvedic, homeopathic और यूनाइट ट्रीटमेंट। तो अगर आप आयुर्वेदिक या होम्योपैथिक ट्रीटमेंट लेते हैं तो आपको मैक्सिमम सिक्सटी थाउजेंड तक का अमाउंट यहाँ पे मिलेगा। Advance medical treatment covered along with the sub limits, तो ये भी एज पर द लिमिट इन्होंने मेंशन किया है यहाँ पे। एम्बुलेंस सर्विस मिलेगा आपको टू थाउजेंड पर इंसिडेंट के according. Disease wise capping, no capping except the sub limits those mentioned here in after. Okay, तो यहाँ पे अब इन्होंने बोल दिया कि कुछ डिजीज़ को छोड़ के इन्होंने कहीं भी किसी भी इलनेस पे कैपिंग नहीं लगाया। अब वो डिजीज़ कौन से हैं वो इन्होंने नीचे में मेंशन किए हुए हैं, वो हम वीडियो के एंड में डिस्कस करेंगे कि कौन-कौन सी डिजीज़ है जिन पे इन्होंने कैपिंग लगा रखा है। Domiciliary hospitalisation, so domiciliary hospitalisation क्या होता है आपका? सपोज कोई पेशेंट है वो हॉस्पिटल नहीं जा सकता, उसकी कंडीशन हॉस्पिटल जाने की नहीं है या हॉस्पिटल में आपके बेड अवेलेबल नहीं है, तो उसका ट्रीटमेंट जो है उसके घर पे ही या किसी दूसरी जगह पे जो हॉस्पिटल ना हो वहाँ पे उसका ट्रीटमेंट होता है। तो उस केस में भी जितना भी खर्चा उसका होगा वो सब इस पॉलिसी के अंदर कवरेज उसका होगा। तो जो टर्म्स आपकी हॉस्पिटल के अंदर रहती हैं, थर्टी डेज प्री हॉस्पिटलाइजेशन और पोस्ट हॉस्पिटलाइजेशन के लिए सिक्सटी डेज, वो सब यहाँ पे एप्लीकेबल होंगी। ओके, अगला है आपका dental treatment covered in case of accident. तो एक्सीडेंट में अगर आपको कोई डेंटल इंजरी होती है, दांतों में कोई इंजरी होती है, तो वो इसके अंदर कवर होगी। Covid nineteen hospitalisation covered if minimum twenty four hour hospitalisation and as per other standard policy term. So आपको हॉस्पिटल में कम से कम चौबीस घंटे के लिए एडमिट होना पड़ेगा अगर आपको इसका क्लेम लेना है तो, ठीक है। Shifting of shifting of hospital during treatment और better medical on the request of patient. So ये भी इसके अंदर आता है। अगर सपोज आपको शिफ्ट करना है एक हॉस्पिटल में, उस हॉस्पिटल में ऐसी फैसिलिटी नहीं है कि आपको ट्रीटमेंट वो अच्छे से दे सकें और आपको उससे अच्छी ट्रीटमेंट के लिए दूसरे हॉस्पिटल में जाना है, तो वो कंडीशन भी यहाँ पे एडमाइसेबल है, मतलब इसमें कवरेज उसका होगा। अगला आता है आपका reimbursement in case of treatment in non network hospital. तो सपोज आपका कोई हॉस्पिटल है जो आपके पैनल में नहीं आता है, उस केस में उस हॉस्पिटल में कम से कम पंद्रह बेड या उससे ज़्यादा बेड होने चाहिए क्लेम लेने के लिए, ठीक है। Reimbursement allowed as per the applicable rate only if treatment is taken in minimum fifteen bedded hospital. कम से कम पंद्रह बेड या उससे ज़्यादा बेड उस हॉस्पिटल में होने चाहिए, तभी आप एलिजिबल होंगे क्लेम के लिए।
मेंटल इलनेस, इसमें आपको मैक्सिमम अश्योर्ड अमाउंट जो मिलता है वो है फिफ्टी थाउजेंड तक का, तीनों ही केस में मिलेगा ये। डोमिसिलरी हॉस्पिटलाइजेशन ये हमने देख ही लिया है कि कवर्ड होता है इसके अंदर। Advance mental treatment covered along with their sub limits, ये भी इसके अंदर कवर होता है। अब इसका प्रीमियम देख लेते हैं पाँच लाख तक की पॉलिसी के लिए। तो इसका जो प्रीमियम आता है ऑप्शन वन में, जहाँ पे आपको पेरेंट्स इंक्लूड नहीं होंगे, वो प्रीमियम है आपका सेवन वन नाइन एट का। दूसरा प्रीमियम आता है आपका अगर आप अपने फादर या मदर को इंक्लूड करते हैं, उसका सम आएगा आपका ten thousand six hundred and twenty का। और ऑप्शन थ्री जब आप अपने फादर और मदर दोनों को इंक्लूड करते हैं तो उसका सम आएगा आपका eleven thousand three hundred and twenty eight का। तो अब इसमें टॉपअप पॉलिसी भी है। Top up policy means suppose आपको पाँच लाख से ज़्यादा अमाउंट चाहिए हेल्थ इंश्योरेंस का, लेकिन उसके लिए इन्होंने कंडीशन रखी है कि कम से कम ट्वेंटी परसेंट ऑफ एम्प्लॉय अगर इस प्लान को ऑप्ट करेंगे टॉपअप को, तब आपको क्या होगा, thirty thirty five percent extra देना पड़ेगा बेस रेट का। फॉर एग्जांपल अगर आप ऑप्शन वन लेते हैं seven thousand one hundred and ninety eight, तो उसका थर्टी फाइव परसेंट एक्स्ट्रा आपको देना पड़ेगा ये फाइव लाख का टॉपअप लेने के लिए, ठीक है। और अगर तीस परसेंट एम्प्लॉयज़ इसको ऑप्ट करते हैं टॉपअप को, तब आपको अमाउंट देना पड़ेगा थर्टी परसेंट जो आपका बेस अमाउंट है। और अगर फोर्टी परसेंट या उससे ज़्यादा एम्प्लॉयज़ ये प्लान लेते हैं टॉपअप का, तब आपको देने पड़ेंगे twenty five percent of the base rate. तो यानी कि जितने ज़्यादा एम्प्लॉयज़ लेंगे ये प्लान टॉपअप का, उतना ही जो आपका अमाउंट है टोटल वो कम होता जाएगा, ठीक है। तो ये है डिजीज़ वाइज सब लिमिट लिस्ट, जिसका मैंने ऊपर बात किया था, जहाँ पे इन्होंने कैपिंग लगाई थी डिजीज़ की। तो इसमें लिस्ट में आता है आपका अपेंडिक्स आई रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम होगी, गैल ब्लैडर रिलेटेड हो गई, hernia, hydrocele, hysterectomy, piles, urinary stone और joint replacement including vertebral joints. तो देखिए यहाँ पे कोई लिमिट नहीं है, ऊपर उन्होंने मेंशन तो किया था कि कैपिंग लगेगी, लेकिन इन डिजीजेस पे कोई भी कैपिंग इन्होंने नहीं लगाई है, नो लिमिट लिखा हुआ है यहाँ पे, ठीक है, कोई भी कैपिंग इन्होंने इस पर नहीं लगाई है। तो देखिए यहाँ पे इन्होंने मेंशन किया है disease wise capping not applicable, तीनों ही ऑप्शन में एप्लीकेबल नहीं है, यानी कि आपको पूरा सम अश्योर्ड होगा जो भी आप ट्रीटमेंट करवाएंगे किसी भी डिसीज़ का। तो दोस्तों ये थी वीडियो हमारी बीएसएनएल के हेल्थ इंश्योरेंस पॉलिसी के ऊपर। तो अगली वीडियो में दोस्तों मैं आपको बताऊंगा कि आप ये पॉलिसी कैसे ले सकते हैं अपने ESS portal से। इस वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो आपको पसंद आता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। धन्यवाद।